सब्सक्राइब तो मैं चैनल सूरच परकाश पर मोर अमेजिंग नमस्कार दोस्तों सुआगत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर दोस्तों कुछी हफते पहले हुआवी मेट 40 की जो सिरीज है मोबाइल वाली वो लॉँच हुई थी उसमें कई सारे जो है ऐसे सिरीज भी जो है दोस्तों ओन सेल होने को जा चुका है और जहां तक मैं बात करूं दोस्तों इंडिया में लांच होने की तो मैं कहूंगा कि डेफिनेटली काफी ज्यादा चांसे यहां पर बनते हैं कि हुआवी यह वाली एसेसरी जो है इंडिया में लांच करें क्योंकि आप लोग जानते ही हैं दोस्तों वावी का इंडिया में जो है मोबाइल मार्केट बिलकुर थपड़ा हुआ है तो वोटेवर दे आर ट्राइंग टू मेक अप वो इन टर्म्स अफ एसेसरी हो रहा है और जो कुछ लैप्टॉप्स लाइनप लेके आएंगे उससे वो जो है दोस्तों मेक अप कर रहे हैं तो डेफिनेटली दोस्तों 66 वाट अवर का आपको पावर बैंक मिलता है तो नॉट ओनली मोबाइल्स लेकिन आजकल जो जो मॉडरन लैप्टॉप्स आप लोग देखते हैं दोस्तों जो कि 65 वाट यूएसबी टाइप सी सपोर्ट करते हैं तो कई न खासा बेनिफिट ले पाएंगे मैं यह नहीं कहता कि दोस्तों आपका लैप्टॉप एकडम जो है इससे सूपर चार्ज हो जाएगा लेकिन आप एक चीज़ देख सकते हैं कि लैप्टॉप की बैटरी जो है मानके चलिए आपकी 60% है तो आप अगर इस पावर बैंक से चा और डूसरा जो है दोस्तों ब्लू इस CRIS lair का आपको यहां पर देखने को मिल जाता है बात करो मैं और कुछ चीजों की तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों की डो आपको सरिफ पूर्ट इंटर्फेस यहां पर देखने को मिलते हैं जैसे कि आप लिए दोस्तों charging है support करते हैं unlike in many other power banks मैंने देखे हैं दोस्तों जैसे MIK देख लीजे जैसे कि type C जो है वो fast charging करेगा type A नहीं करेगा तो ऐसे करके भी power banks आते थे लेकिन इसमें आपको जो है दोनों के दोनो type A हो चाहे type C हो दोनों आपको 66 watt की fast charging support यहां पर दे देते हैं बात करते हैं कुछ output readings की तो यहां पर 5 volt 2 ampere 10 watt 9 volt 2 ampere तो कहीं न कहीं दोस्तों अलग अलग आप इससे चाहे तो अपने छोटे से छोटे phone भी जो है इससे बिल्कूल आप अपने recharge कर सकते हैं तो मैं overall कहूंगा क्यों step up game है Huawei की तरफ से friends मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसकी मदद से आप दो device at a time charge कर सकते हैं लेकिन जब आप दोनों charging पर लगाते हैं तो यहां पर जो USB A है वो limit हो जाता है 5 volt 2 ampere यानि 10 watt तक और जो type C है दोस्तों वो limit हो जाता है 5 volt 3 ampere 15 watt तक तो ऐसा कुछ system रहता है उसके इसमें apart from that दोस्तों यह power bank USB power delivery support करता है और Huawei का super charge भी support करता है अपका क्या मनना है दोस्तों मुझे comment section में जरूर लिखकर में इस बारे में बताईए और जहां तक बात करूं प्राइजिंग की तो दोस्तों यहां पर 60 dollars का जो है आप लोगों को देखने को मिल जाता है लेकिन आप कुछ discount coupon लगाएंगे तो around 54 dollars का पड़ता है तो कहीं न कहीं दोस्तों 60 अगर मैं बात करूं अगर मैं tax भी लगा दूं दोस्तों इसके उपर 100 dollar भी कर दूं तो कहीं यह दोस्तों आप लोग माएंगे कि थोड़ा जो है costly side में चले जाता है लेकिन देखना यह होगा कि इंडिया में Huawei इसको जो है किस price point के उपर उतारती है वो देखना ज्यादा होगा और बात करूं में weight की तो 235 gram इसका weight आपको देखने को मिल जाता है polycarbonate वाली body जो है आप लोगों को देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको जो है दोस्तों देख सकते हैं LED इंडिकेशन मिल जाता है which will definitely show the status of your battery so which is a very nice thing thank you have a nice difference मैंने आपके लिए बहुत सारे जो charger है आपको अलग अलग power bank जो की इंडिया में available है उसकी जो लिंक है मैंने आप लोगों को कमेंट सेक्शन में दे दी है thank you have a nice difference